जैसे दोनों भाई एक स्क्रिप्ट पर लॉक हो जाएंगे इसको कुछ और बनानी है जैसे एक एक स्क्रिप्ट पर लॉक हो जांगे उसके बाद दबंग तो रेलीज हो जाएगी तोск ernst finally दोस्तो दबंग फोर से सल्मान खान का आचुका है बड़ा अपडेट जानिये आखिर क्या कहा सलमान खान ने दबंग 4 को लेकर तो दोस्तो यदि आप भी हैं एक्साइटड दबंग 4 के इस अपडेट को जानने के लिए तो वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को लाइक सेर और सस्क्राइब करना ना भूले जी हाँ दोस्तो सूपर इस्टा सलमान खान की दबंग फ्रेंचाइसी का फैंस के बीच बड़ा क्रेज है और हो भी न क्योंकि लंबे वक्त से ये चर्चा हो रही है कि आखिर भाई जान की दबंग 4 कब आएगी और इसी भी सलमान खान से जब इस पर सवाल किया गया तो उन्होंने फिल्म के अगले पार्ट को लेकर एक बड़ा अपडेट सभी के साथ सेर कर दिया तो कि दोस्तों बॉलिवूड एक्टर सलमान खान अपनी फिल्मों को लेकर हमेशा लाइम लाइट का हिस्सा बने रहते हैं और यही वज़ा है कि सलमान खान की फिल्मों का फैंस दिल थाम कर इंतजार करते हैं खैर बात करें दबंग फोर के बारे में तो दोस्तों हाल ही में सुपर इस्टार ने अपने छोटे भाई अरबाज खान की फिल्म पटना सुकला के प्रीमियम में हिस्सा लिया जहां उन्होंने अरबाज खान की फिल्म की काफी तारीफे की और साथ ही साथ दबंग 4 को लेकर भी बड़ा अपडेट दे दिया इतना ही नहीं सलमान खान ने बताया कि दबंग 4 जल्द बनेगी क्योंकि दोस्तों फिल्म पटना सुकला के प्रीमियम के दोरान सलमान खान से पूछा गया कि दबंग 4 कब आ रही है तो सवाल का जब आप देते हुए भाई जानने कहा बहुत जल जैसे ही वो दोनों भाई एक स्क्रिप्ट लॉक कर लेंगे तब ये मुम्किन हो पाएगा फिलाल अरबाज खान कुछ और बनाना चाहते हैं और मैं कुछ और बनाना चाहता हूं लेकिन जैसे ही कहानी फाइनल होगी हम दोनों एक साथ आ जाएंगे तब दबंग फोर रिलीज हो जाएगी और इसी के साथ सल्मान ने रवीना की जम कर तारीब भी की क्योंकि दोस्तों अरबाज खान की फिल्म पटना सुकला में रवीना तन्वी सुकला की भृमिगा में है और इसी के साथ सल्मान खान ने ये भी बताया कि मैंने रवीना के साथ पत्थर के फूल और अंदाज अपना-पना समे तीन-चार फिल्मों में काम किया है मैं उसे हमारे छोटे दिनों से जानता हूँ और रवीना ने अपनी पहली फिल्म मेरे ही साथ की थी और अब इतने सालों बाद अरबाज उनके साथ काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छी अदाकारा है और मेरी दोस्त भी है जो पेसे से एक वकील है